जीगानोटो सोरस सबसे बड़े ग्यार स्थलिय मासहारियों में से एक था लेकिन अभी तक इनके मिले अफशेशों की अपूरनता के कारण इसका सटीक से अकार निधारित करना कठेन है क्यूंकि अभी तक इसके कोई भी पूर्ण रूप से विक्सित अफशेश नहीं मिले है कुछ शोद करताओं ने इस जानवर को टेरानसोरस से भी बड़ा पाया है जिसे अतहासिक रूप से सबसे बड़ा थेरोपोर्ड माना जाता है जबकि अन्य ने अकिसे अकार के रूप में बराबर पाया है जीगानोटोसोरस कारगेंटोसोराइड परिवार का एक हिस्सा है जिसमें अन्य बहुत बड़े थेरोपोर्ड भी शामिल है जैसे मौपूसोरस और कारगेंटोसोरस Giganotosaurus के बारे में यह माना जाता है कि यह अपने परिस्थितित्क तंतर का सर्वच शिकारी रहा है और हो सकता है कि यह किशोवर सोरोपूर डैनसोर को खाया करता हो Giganotosaurus सबसे बड़े ठेरपोर्ड डैनसोरूं में से एक रहा है लेकिन इसके अवशेशों की अपूर्णता के कारण ही इसका अकार का अनुमा लगाना मुश्किल है इसलिए यह निश्चित रूप से धारित करना असंबब है कि यह टैराइनोसोरस से बड़ा था या नहीं जीगानोसोरस क्रिटेशिस पीरिड के लगबग 104 से 97 मिलियन सालों पहले तक राज करते थे यह उस समय के सबसे बड़े कार्निवर्स डाइनसोर थे जो कि टैराइनोसोरस से तो बड़े होते थे लेकिन स्पाइनोसोरस से छोटे होते थे यह 13 मिल्टर लंबे और 3.7 फीड उचे होते थे इनका वेट 8 टन का होता था जीगानोसोरस को सबसे पहले रूबेन केरोलिनी ने 1994 में खो जा था जीगानोसोरस मूल रूप से सौथ अमेरिका में रहते थे जीगानोसोरस नाम का अठ है जाइंट साउदन लिजार यानि की बहुत बड़ा दक्षिनी चिपकली इनकी खोपड़ी का साइज ही 1.6 से 1.7 मिटर लंबा था जो की सबसे बड़े थैरो पोड़ों में सबसे बड जीगानोसोरस की तरह जीगानोसोरस आतिर बुद्धी के नहीं थे और ना ही इनके जो सैंस है वो डैवलप हुए थे इनका सैंस ओव वीजन इनके देखने की शक्ती सुनने की शक्ती और सूंगने की शक्ती ये टैरानोसोरस से कम होती थी इनके दिमाग का साइज बहुत छ सकता है कि यह एक होशियार डाइनसौर नहीं थी जीगानोटोसोर से जुंडों में शिकार किया करते थे उनके शिकार में एंडी सोरस और लीमा सोरस प्रमुख थे कभी कभी यह सबसे बड़े सोरो पोड अरजेंटिनोसोरस को मारने की शमता भी रखते थे जहां जे रहते थे उनके वातवरन में इनसे बड़ा शिकारी आज तक कोई पैदा नहीं हुआ था तो कैसे लेगी आपको यह जिगार नटो सोरस के बारे में इंफरमेशन अगर अच्छे लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एनिमल फेक्स हिंदी धन्यवाद